जय अघोर हाड़ो। मेरे जितने भी दोस्त हैं, मेरे जितने भी सब्सक्राइबर दोस्त हैं और मेरे जितने भी भाई बहन हैं जो मेरे Channel Ko वॉच कर रहे हैं, उन सबको मेरी तरफ से प्रणाम स्वीकार हो। मैं आपको सभी को वादा किया था, जब भी मैं फ्री रहूँगा अब सबके सामने एक नूतन जानकारी और सही मायने में जो अघोर पद्धति के साधनाएं हैं जिससे लोगों की जनकल्याण हो सके, उस हिसाब से मैं दूंगा आपको। आज मैं एक पूर्णतया दूंगा, पूर्णतया ऐसा मंत्र दूंगा जिससे लोगों की भलाई हो सके, जिससे काफ़ी लोग मुझे बोलते हैं कि गुरुजी मैं जो भी कोई भी काम करने जाता हूँ वो काम आखिर में होते होते रुक जाता है। मैं जो भी सोचता हूँ वो कभी कर नहीं पाता हूँ, सारे परेशानियाँ मुझ मेरे पे ही आके रुक जाता है। हर काम में मुझे नाकामयाब दिख नाकामयाब का मुंह दिखने को मिल रहा है। काफ़ी तरह का चीज़ है उनके, मतलब हर काम में आज मैं ऐसा चीज़ दूंगा जैसे कि आप हर वो कार्य में सफलता प्राप्त करने का मंत्र दूंगा। इसको कैसे क्या पूर्ण करना है, बेहद ही आसान सा है, ग्यारह दिन का है। चाहे तो अगर आप इसे ग्यारह दिन नहीं कर सकते तो किसी भी ग्रहण के समय में या किसी की होली, दीपावली या दशहरा या शिवरात्रि, इन सब दिनों में आप रात्रि में एक दिन में कर सकते हैं। तो आप वो एक दिन में करना है तो एक सौ आठ माला करना है। अगर आप ग्यारह दिन में करना है तो इसको रोज ग्यारह माला हिसाब से करना है। sarbakarya sidhi साधना मंत्र, आज मैं वही चीज़ के बारे में देने जा रहा हूँ। मैं ये इसीलिए दे रहा हूँ, लोगों की काफ़ी परेशानियां झेल रहे, कोई भी काम शुरू कर रहे, कोई भी जॉब में जा रहे, इंटरव्यू में जा रहे, आ, किसी से मुलाकात करने जा रहे, कोई प्रॉपर्टी डीलिंग में, काफ़ी तरह का चीज़ों से उनको नाकामयाबी की मुंह दिखने को ज़्यादा मिलता है। काम होते होते रुकावट आना, काफ़ी तरह के ऐसी चीज़ों से उनको ना मतलब हताशी मिलता है। इन सब चीज़ों से बचने के लिए एक उपाय मैंने बताया है। इस उपाय को आप करके अपने ज़िंदगी में जितना भी सारे परेशानियां हैं आप मतलब आसानी से उसको चुटकियों में हल कर सकते हो। पहले ये मंत्र को सिद्धि कर लेना है। जैसे कि आप किसी अगर आप हाँ ध्यान रखिए, अगर ग्रहण काल में बस इसको ग्यारह माला जप करने से ये मंत्र आपका सिद्धि हो जाएगा। अगर नॉर्मल किसी भी दिन में एक दिन जो होता है उसको एक सौ आठ माला जप करके सिद्धि कर सकते हैं। अगर आप, आप नॉर्मल किसी सोमवार से इस मंत्र का शुरुआत करेंगे, ये मंत्र को आप किसी भी सोमवार से शुरू कर सकते हैं। आप इसकी जो साधना है सबसे आसान साधना है। हर वो साधना में नियम का पालन करना बेहद ही ज़रूरी होता है। जैसे कि ब्रह्मचर्य मानसिक और शारीरिक रूप में पालन करना है, सात्विक भोजन लेना है, अपना मन का जो चिंतन होता है उसे भी सात्विक बनाना है, गलत काम नहीं करना है, ना ही गलत संगत रखना है, ना ही गलत चीज़ों से दूर रहना है। सात्विकता यही होता है। सिर्फ दारू, मीट, मछली, अंडा, शराब, इन सब चीज़ों से दूर रहने का मतलब नहीं है कि आप सात्विक मतलब सात्विक भोजन से, इसमें से भोजन का आ गया, लेकिन आपके मन में भी सात्विक विचार आना चाहिए साधना के समय में। और गलत काम नहीं करना चाहिए, किसी को धोखा, फरेबी, झूठ ये सब नहीं करना चाहिए। साथ में ब्रह्मचर्य का पालन करते रहना चाहिए। ग्यारह दिन का एक छोटा सा साधना है। ये साधना, ये मंत्र सिद्ध होने के बाद आप कभी भी इस मंत्र का बस एक माला जप करके किसी भी काम में आप जाएंगे तो आपको कभी भी नाकामी हासिल ही नहीं होगा। ये मेरा वादा है आपसे। तो माला आपका रहेगा संस्कारित रुद्राक्ष माला। पहले माला को एक पंचमुखी रुद्राक्ष माला लीजिए, उसको मैं पिछले वीडियो में जैसे बताया था कि आ, कुछ वीडियो में मैंने बताया था पहले जो वीडियो में कि माला को कैसे संस्कार किया जाता है, उस तरीके से आप संस्कार कीजिए। फिर इस माला को आप जप के लायक कर सकते हैं, मतलब इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आप वस्त्र, इसमें आसन और वस्त्र दोनों सफ़ेद रहेगा। दिशा जो रहेगा आपका इसमें पश्चिम रहेगा। ग्यारह दिन में रोज ग्यारह माला के हिसाब से जप करना है। बाकी जप के समय जैसे कि मैंने कहा था, जैसे कि आसन बैठते समय आसन का मंत्र, आसन उठाते समय आसन उठाते का मंत्र, और फिर आसन के ऊपर बैठते समय फिर जल क्रिया करना, फिर वो सब जो मैंने पहले वीडियो में बता चुका हूँ उसको भी आप देखिए। और माला को जैसे कि जप करना, जब सुमेर को नहीं लांघना, ये छोटी छोटी बात को नोटिस करना, मतलब नोटिस करना चाहिए ताकि हम साधना में निर्विघ्न सफल हो सके। ये मंत्र कोई इसमें ज़्यादा <clears throat> डरावनी चीज़ों का अनुभव नहीं होगा, आसानी से आपका ये साधना संपूर्ण होगा। जैसे कि मैंने बता चुका हूँ, इस मंत्र को एक बार सिद्धि हासिल होने के बाद आपका हर वो कार्य सिद्धि होगा। चाहे आप किसी भी जॉब की इंटरव्यू देने जा रहे हैं या फिर किसी भी आप काम में आप जा रहे हैं, कोई प्रॉपर्टी डीलिंग हो, किसी भी तरीके का काम हो, इसमें आपको सफलता मिलेगा। धैर्य के साथ आप ग्यारह दिन का संकल्प लेके मैं इस मंत्र का अनुष्ठान, इसमें पंचोपचार पूजन का कोई आवश्यकता नहीं है। नॉर्मली माला लीजिएगा, आसन पर बैठिएगा, दिशा आपका पश्चिम रहेगा। पहले आपको पवित्र कर, मतलब पवित्रीकरण मंत्र से आपको पवित्र कर ले, फिर आसन पर बैठने से पहले साफ सुथरा नहा के साफ वस्त्र पहने, विचार भी सात्विकता रखे, ज़्यादातर कोशिश करिए आपका जो ध्यान है वो आज्ञा चक्र में रहे। और इस मंत्र में छोटा सा मंत्र है, इसको जप करना है। मंत्र मैं आपको बता दे रहा हूँ, ओम नमः सर्वार्थे साधने स्वाहा, ओम नमः सर्वार्थो साधने स्वाहा। मंत्र में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूंगा, ओम नमः सर्वत्र साधने स्वाहा। छोटा सा मंत्र, इस मंत्र का रोज ग्यारह माला जप करना है ग्यारह दिन तक। फिर मंत्र सिद्धि होने के बाद कहीं पे भी किसी भी काम में आपको जाना है, उससे पहले गिनती में एक माला बस करना है। एक माला करके आप निकल जाइए किसी भी काम में।
फिर आपका हर वो कार्य सुनिश्चित सफल होगा, ये मेरा वादा है। आप इस तरह कर सकते हैं। माला जप करने के बाद अपनी हाथ दोनों हाथ के ये में फूंक मारिए, हाथ में फूंक मारिए। फूंक मारने के बाद उस हाथ को अपने मुंह पे फिर लीजिए। फिर आप में एक आकर्षण शक्ति पैदा हो जाएगा। किसी भी चीज़ों में आपको नाकामी की मुंह दिखने को नहीं मिलेगा, ये मेरा वादा है। बस इतना ही कहूँगा। आप सब खुश रहिए, सुस्त रहिए, मस्त रहिए। जय अघोराड़।